हेलो फ्रेंड्स, आजकल हमारे समाज में महिलाओं के अत्याचार बहुत बढ़ रहे हैं। इसे रोकने के लिए सरकार द्वारा कई सारे कानून लाए गए हैं। आज के वीडियो में हम ऐसे ही धारा के बारे में बात करेंगे जिसे जानना हर महिला के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिए एंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैं एडवोकेट संजोत लाहोटी आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Sanjyot LLB पे मैं स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम section 509 यानी dhara 509 के बारे में बात करेंगे। ये जो धारा 509 जो है ये स्पेशली वुमेन्स रिलेटेड है। ये धारा में कहा गया है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी महिला पे टिप्पणी करता है जिससे महिला का अवमान हो, तो ऐसे टिप्पणी करने वाले पे कानूनी तौर पर सज़ा हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, ये धारा में उसकी पूरी डिटेल में इंफॉर्मेशन दी गई है। तो आइए हम ये धारा के बारे में पूरी जानकारी लेते हैं। IPC की धारा 509 के अनुसार जो कोई किसी स्त्री की लज्जा का अनादर करने के आशय से कोई शब्द कहेगा, कोई ध्वनि या अंग विक्षेप करेगा या कोई वस्तु प्रदर्शित करेगा इस आशय से कि उस स्त्री द्वारा ऐसा शब्द या ध्वनि सुनी जाए या ऐसा अंग विक्षेप या वस्तु देखी जाए अथवा उस स्त्री की एकांतता का अतिक्रमण करेगा, तो उसे किसी एक अवधि के लिए साधारण कारावास की सज़ा जिसे तीन वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है या आर्थिक दंड या दोनों से दंडित किया जाएगा। As per section 509 of IPC, whoever intending to insult the modesty of a woman utters any word, makes any sound or gesture or exhibits any object intending that such word or sound shall be heard or that such gesture or object shall be seen by such woman or intrudes upon the privacy of such woman shall be punished with simple imprisonment for term which may extend to 3 years and also with fine. So ये रही पूरी वीडियो की इन्फॉर्मेशन। अगर कोई भी व्यक्ति महिला पे ऐसी टिप्पणी करता है तो ऐसे टिप्पणी करने वाले पे ज़रूर पुलिस स्टेशन पे कंप्लेन होनी चाहिए एंड महिलाओं को अपने अधिकार खुद जानने चाहिए। ऐसे ही more interesting videos and law related updates के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.